नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते मैं श्राशी वालों दोस्तों आज का यह वीडियो आप शबी के लिए थोड़ा शालग और बहुत ही ज्यादा महत्पुर होंगी ज्या दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे आपके एक घ्युनोने और श और काम वाले शाबिद होंगे जब दोस्तों विडियो को बिल्कुल लिभाइलें वासा टोटीन को ने वासितर ब कौन कौनशी बड़ी उपलबदी भी आपको देगी घर के महौल में पारूग जुन में क्या-क्या शुधार करने वाली है तो दोस्तों अंत तक देखिएगा उस शेर पहले दोस्तों जोई भग्द वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्ष में सच्चे मन से जय मातादी तो आई दोस्तों वीडियो को प्रहारम करते हैं दोस्तों कुछ समय से चल रही शमस्या का शमधान मिलने से यसमे आपको रहात और सुकुन मिलेगा यसमे भावगता के बजाए वायवारिक तरीके से अपनी कारिप्रणाली को अंजाम दे कुछ प्रभावशाली लोगों का आपकी दोस्तों ना शमध बनेंगे दाथा आपके व्यक्ति तुम्हें और अधिक शकार्दत प्तायश मे आने वाली है इसको प्रांधुस्तों यशमे अगर आपकी सावधनी को लेकर बात करें तो दोस्तों यशमी विध्यारत्य को परतिश्परदाश्मंदी कारियों में और अधिक मेहनत करने की जरुरत होंगी दोस्तों अपने अंदर नकात्म विचार ना उपजने दें अगर कोई कोट से समधित मसला चल रहा है तो दोस्तों येश में बहुत अधिक शाधानी रखने की जरुत होंगी इसको प्रांदों से येश में आपके लिएश में होंगी आपको बता दे कि दोस्तों परिशानियों का शामधान तो आपको प्राप्त हुआ है फिर भी दोस्तों पूरी तरशे तकलीब दूर नहीं हुई है इसलिए निराशनों होकर अपने प्रतन जारी रखें केवल मीत्र का शयोग आपको प्राप्त हो शकता है इसलिए दोस्तों जो लोग आपको मदद करने में सक्चम है उनके शाथ ही अपने शमस्याओं को सेर करें इसको प्रांदों से ये श्मे आपके लिएश से महोंगे आपको बता दे कि दोस्तों किसी भी विप्रित पस्तिती में आप अपनी कारकुसर्दा दौरा हल निकालने का प्रयाश करेंगे और उनमें शबल भी रहेंगे तदा कुश्यमे से चल रही शमस्याओं का उचित समधान भी आपको प्राप्त होगा किसी नेदिकी रिस्तिदारों के यहां धार्मिक आयोजन में जाने का प्रोग्रेम भी यश्मी बन सकता है कभी-कभी अतियात विस्वास आपको नुक्षान दे सकता है तो दोस्तों यहश्मे उजनाई बनाने के साथ-साथ कारी रूप देना भी आपके लिए आपशो होगा बच्चों की किसी परिशानी में उनका मारदर्शन करना उनके मनबल को बढ़ाएगा तो दोस्तों यहश्मे उन पर आप जरूर ध्यान दे यहश्मे आपके लिए आपको बढ़ादे कि यहश्मे कई शारे बाते से समधित अचानक से समस्याएं बढ़ेगी जिसके वज़सी आपको किसे भी विशे में निरले ले पाना कठिन लग शकता है दोस्तों आपके बढ़ते कर्विजन के कारण करेभी व्यक्ति पर भी विश्वास रखपना आपके लिए मुश्विल होगा परवार और पेसे से समधित बड़े निरले यहश्मे आपको नहीं लेना चाहिए इसको प्रांदों से यहश्मे आपके लिए जो समयोंगे दोस्तों आपको बढ़ा दे कि शंतान के केरियर से समधित विश्येस करवाई शुरू हने से आपको रहात भी प्राप्त होगा पिता या फिर पिता शमन व्यक्ति का श्यूग आपको मिल सकता है जो कि आपके लिए भागोदाय कारक रहेगा हर काम कोई जुनावत तरिके से करते जाएं और शी आपको शफलता प्राप्त होगा इसको प्रांतों से याश्मे परिवार में कोई नकार्तमक पूरोने मसले याश्मे फिर से उड़ सकते हैं याश्मे बहुत अधिक धहर और स्यम रखने की जरूत होंगी दोस्तों याश्मे अध्यात्मिक और धर्मिक गतिलियों में भी आपकी पैस्ता पने रहेगी विद्यारती अपनी पढ़ाई पर विसेज ध्यान दें इसको प्रांतों याश्मे आपको बिदा दें कि जब भी कठनाया आती है आप उन प्रस्तितियों से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं जिसकी वज़ों से आपका तनाव थोड़ा कम होता है लेकिन दोस्तों समस्या का हल आप अभी भी ढूंड नहीं पा रहे हैं इसलिए आपको अपने स्वभाव में प्रिवितन लाने की अवश्चता होंगी प्रस्तिति का शामना याश्मे आपको करना शिखना होगा इसको प्रांतों से याश्मे आपके लिज़ समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि आपके कड़ी मेहनत और आत्मिश्वास आपको अपने लक्षियों को हासिल करने में भी शफल रखेगा बायों के साथ चल रहे मत भेत इसमें शमापत होंगी तदा शमनों में पुनह मदूर्दा आने वाली है बच्चों की किलिकारी शमनों कोई शूप समझार मिले शे घर में भी प्रशनता वरा महुल रहेगा किसी नहीं दिकी शमन की ब्यवाय के जिवोन में परिशानी आने से चिंता भी आपको रह शकती है इसको प्रहां दोस्तों यशुमी आपको बता दें कि गुसे कि अप्रिक्षा धैर और स्वेम से पस्तुतियों को शमालने का प्रयाश करें इससे दोस्तों आप अच्छे प्रिणाम को हासिल कर पाएंगे बच्चे की गत्विदियों पर भी आपको शमी नजर रखना चाहिए दोस्तों इन सभी चीज़ों पर आपको शमी गौर्ण करना चाहिए इसको प्रहांदों से शमी आपको शमी होंगे आपको बता दें कि आपको अपने स्वभाव में बड़लाव लाना यश में पर सकता है पस्तिति आपके पक्ष मेना होने की बावजुद भी आप अपनी नाराजगे को खुल कर नहीं दिखाएंगे अपने नेतरुत गुन को दिखाने का अउसर भी यश में आपको प्राप्त हो सकता है आपको बता दें कि आपके दोरा लीगे जो भी निरले हैं उनके परिणाम आपके लिए बहुत ही जागुदता महसुद करवाएगी और उसको प्रांदोसे यश में अगर आपकी केरियर को लेकर बात करें अर्थात आपके वह वैशाय की तो दोसे यश में बिल्डर वा फिर प्रॉप्टी डिलर उचीत मुनाफ़ा कमाएगे प्रांदोसे यश में बाहरी गतिद्यों और संपर्क शुत्रों से किते भी परकार की वहिपारिक अनुबंद ना करें क्योंकि दोस्तों दोखादड़ी हो शकती है यूँआ वर्ग भी अपने केरियर के लिए परती जो है कमपिर्टा से कारे करेंगे तो आपके लिए बैतर होंगे इसको प्रांदोसे यश में आपके लिए समगे आपको बता दें कि यश में बिजनस के नजरिय से समय बहुत ये नुकूल है आपके काम शुवता ही बनते जाएंगे किसी परकार की कॉंपिर्टेशन का स्वामना भी यश में आपको करना पर सकता है प्रांदो थोड़ी से सावधानी रखने से आप यश में शफल भी रहेंगे आपको बता दें कि यश में नोकरी करने वाली लोग बिजनस करने के लिए प्रत्रण भी करना शुरुकर सकते है इसको परांदो से यश में आपके केरेटि download के लिए जिस समयाई के लिए जो समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि कार्चितर में आपका वर्चोस बना रहेगा यश में लाबदायक पसतियां आपके उपर दस्तक दे रहे हैं प्रतु अत्यदिक मेहनत करने की यश में आपको जरूत होगी मार्केटिंग दता मीडिया से समधित कारियों को यश में दूर ही रखें यह आपके लिए बैतर होगे दोस्तों किसी भी परिषाणय में परिवारीक वर्ष्ट व्यक्ति की शला आपके लिए लाबदायक शाबित होगा तो दोस्तों यश में बड़े बज़रूगों का शलाह लेना आप बिलकुल नहिभी बोलें इसको प्रांद दोस्तों यश्मे आपके केरियर के लिए जो समयोंगे आपको बता दे कि दोस्तों यश्मे और यशाय में मेहनत के अनुरूप आपको उचित परिणा भी प्राप्त होगा सबी गतिवतियां सुचारों रूप से पूरी होती जाएंगी अपनी युजनाओं को जो है अपने तक ही शिमित रखें दोस्तों यश्मे इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए और फिसका माहौल भी यश्मे किसी परकार की राजनीती से आपको परिशानी दे सकती है तो दोस्तों यश्मे इन से बचने का प्रयाश करें दोस्तों युजन आपके स्वास के लिक्रेंगे बैतर होंगी आपकी लव लाइप को बात करें अर्थात आपके पारिवरिक जीवन की तो दोस्तों यस्मे जीवन सात्ती के आपका शाथ भी छोड़ सकता है इसके साथी दोस्तों येश में प्रेम शम्मनों को विवा के लिए पारविरिक शुवकिर्ती मिलने में कुछ कटनाईयां भी आशकती है येश में धहरे रखना आपके लिए जरुरी होगा इसको प्रांदों से येश में आपके लब लाइफ के लिए जरु समयोंगे आपके पारविरिक शुवकिर्ती जरुरी जरु समयोंगे दोस्तों आपको बदा दे कि घर के किसी समस्या को लेकर पती पतनी के कुछ उतनाव रह सकता है प्रेम शम्मनों में एक दूसरी के प्रती बिश्वास समंदों को और रदिक मजूद बनाएगा तो दोस्तों येश में अपने जिवन साथी पर आपको बिश्वास करना चाहिए इसकर साथी दोस्तों येश में प्रवाईक जिवन तो शमाने रहेगा प्रेम शम्मनों में किशी गलत फ्हेमी के वज़ेशे तरा उत्पन हो शकता है तो दोस्तों येश में इन सब चीज़ों पर आपको गौर्ण करना चाहिए अपने जिवन साथी पर आपको येश में सक नहीं करना चाहिए अपने रिलेसंसिप से समझे निरले को परवार दवराश मती मिल पाने के लिए आपको प्रत्र बढ़ाने होंगे और आपको येश में शबलता इन में मिलेगी योगा और मेट्रेसन करें तथा प्रकृति के शानेति में भी कुछ शमे अवश्वेतित करें दोस्तों ये आपके स्वास के लिए असमे अत्य आवश्व होंगे इसको प्राण दोसे ये शमे आपके स्वास के लिए से समय होंगे बढ़ सकती है अपनी जाच इसमें आप अवश करवाएं जो भी इनसे पीडित व्यक्ति हैं अपने श्वात का उच्चित धियान रखें उसको प्राद दोस्तों आपके स्वास्त करेंगे थाकान के वज़े से आपके मांद प्रेसियों में दर्द वा फिर खिचा हो रह सकता ह है दोस्तों आप यरे वयाम और मेट्टियसन पर stalk द मेड़िये दोस्तों यह आपके उद्थ होगा शादे दोस्तों आपको बता कि आप बहुत ही जल्दी शवद पर यकीन कर लेते हैं जे दोस्तों, जो वेक्ति आपको धोके देते हैं कुछ दिन बात आप उन्हें भूल जाते हैं और उन्हें फिर अपने जुनकाल में आने देते हैं यहीं आपकी शवद से जीवन की बड़े गलती है जे दोस्तों अगर कोई व्यक्ति आपको दुदकार रहा है तो दोस्तों उनके पाश आपको वापस नहीं जाना चाहिए और उन्हें भी अपने जुनकाल में वापस नहीं आने दिनना चाहिए क्यों दोस्वों लोग कहते हैं ना क्यों लोग अक्षर आपको कहेंगे कि जिसने तुम्हें टुकताया है तुछ के पास वाया तुम्हे थोड़ा शाम भी शर्म नहीं आया ये दोस्वों तो आज ही आप उन्हें जोनकाल में एक बात ठान लें कि जो व्यक्ति आपकी जोनकाल सी निकल गए अगर वो एक बूरे व्यक्ति है तो उनकर शाथ छोड़ना ही है जै दोस्तों अगर वो आपके परिवार से ही उन्हें गलती के एक्षास है तो दोस्तों आप उन्हें अपने जोन में शामिल कर सकते हैं यदा श दोस्तों आगे सलगरी आपके लिए शमस्याका कारण मर्शकता है तो दोस्तों और एशी अधिक जनकर्यों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें धन्यवाद